Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope guys आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सो गाइज, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक vitamin c serum का रिव्यू, जो कि है la Organo की तरफ से विटामिन सी 20%। सो गाइज, जैसे कि आप पैकेजिंग को देख सकते हैं, ये है la Organo की तरफ से विटामिन सी 20% serum, जिसके की इंग्रेडिएंट्स है hyaluronic acid, glutathione, kojic acid, aloe vera and grape seed extracts. और आप देख सकते हैं इसके ऊपर मेंशन है कि ये एक एंटी एजिंग ब्राइटनिंग सीरम है और ये सुटेबल है ऑल स्किन टाइप के लिए और ये नेचुरल और सेफ है क्योंकि इसमें कोई सिलिकॉन्स और कोई पैराबेंस नहीं है। सो गाइज, इसमें आपको 30 ml of product मिलता है और उसके साथ साथ इसे यूज करने के लिए इसकी शेल्फ लाइफ जो आपको मिल रही है वो है 2 इयर्स। और इसके साथ साथ सबसे अच्छी बात यह है गाइज, वैसे तो ये एक all skin type suitable product है, बट उन्होंने फिर भी मेंशन किया है कि आपको एक पैच टेस्ट जरूर कर लेना चाहिए इसे यूज करने से पहले। सो गाइज, आपने इसकी आउटर पैकेजिंग देख ली है और अब बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में। सो इसका जो फर्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है विटामिन सी, जो कि इसमें आपको मिलता है 20%। और उसके साथ साथ इसके अंदर है hyaluronic acid. hyaluronic acid आप जानते हो हमारी स्किन को बहुत लंबे टाइम तक हाइड्रेटेड रखता है, प्लम्प रखता है। और उसके साथ साथ है ग्लूटाथियोन। गाइज, जो ग्लूटाथियोन होता है वो हमारी स्किन में मेलानिन प्रोडक्शन को रिड्यूस करता है, उसके साथ साथ उसे कंट्रोल भी करता है। और कोजिक एसिड भी ऐसे ही हमारी स्किन को ब्राइटन अप करता है। इसमें है aloe vera extracts, aloe vera हमारी स्किन को सूट डाउन करता है। और लास्ट है grape seed extracts. So guys, जो ग्रेप सीड एक्सट्रैक्ट्स होते हैं वो एंटी एजिंग होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो हमारी स्किन को बहुत तरीके से रिपेयर भी करता है, उसके साथ साथ सन डैमेज से भी हमें प्रोटेक्ट करता है। सो गाइज, अब बात करते हैं एक्चुअल प्रोडक्ट के बारे में। सो इसकी पैकेजिंग कुछ ऐसी है, ये डार्क कलर की ग्लास बॉटल में आता है और इसमें आपको एक पंप मिलता है और पंप के ऊपर आपको ये एक इसका ऐसा कवर मिलता है जो कि इसे बहुत ज्यादा ट्रैवल फ्रेंडली भी बना देता है, क्योंकि इससे ये है कि प्रोडक्ट आपका बिल्कुल भी लीक नहीं करेगा अगर आप ट्रैवलिंग के दौरान इसे अपने साथ लेके जाते हैं। उसके साथ साथ गाइज, जो पंप पैकेजिंग होती है बहुत ज्यादा कन्वीनियंट होती है, हाइजीन होती है। पंप पैकेजिंग से आपका पूरा कंट्रोल होता है प्रोडक्ट के ऊपर। सो गाइज, अभी मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं गाइज, ये कितना ज्यादा लिक्विडी है और इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक भी मुझे यही लगता है कि ये इतना ज्यादा लिक्विडी है। और गाइज, आप देख सकते हैं कि मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ और ये ब्लेंड होने में थोड़ा सा टाइम लेता है। मींस आपको 1 से 2 मिनट इसे ब्लेंड करने के बाद इसे थोड़ा सा छोड़ना पड़ेगा, फिर आपकी स्किन में एब्जॉर्ब होता है। मींस ये इमीडिएटली आपकी स्किन में एब्जॉर्ब नहीं होता, थोड़ा सा टाइम लेता है। प्लस उसके साथ साथ ये थोड़ा सा टैकी फीलिंग देता है, थोड़ा सा स्टिकी लगता है, but after 5 to 10 minutes उसके बाद स्किन में बिल्कुल अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है और आपको बिल्कुल पता भी नहीं चलेगा कि आपने अपनी स्किन पे कुछ भी अप्लाई कर रखा है।
और इसकी जो फ्रेग्रेंस है वो थोड़ी सी माइल्ड है, जैसे ऑरेंजेस, फ्रेश ऑरेंजेस होते हैं, बहुत ही माइल्ड फ्रेग्रेंस है जो कि थोड़े टाइम के बाद अपने आप वैनिश हो जाती है। सो गाइज अब बात करते हैं मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के बारे में कि ये प्रोडक्ट मेरे लिए कैसा वर्क किया। सो गाइज इसे मैं पिछले 13 डेज से यूज कर रही हूँ। मैं इसे मॉर्निंग और नाइट दोनों टाइम यूज करती हूँ अपने टोनर को अप्लाई करने के बाद। और आप जानते हैं कि मैंने बहुत सारे vitamin c serum के रिव्यू कर रखे हैं अपने चैनल पे जो कि वाकई में अच्छे हैं, बट उन सब में से मुझे ये प्रोडक्ट सबसे ज्यादा पसंद आया क्योंकि उन प्रोडक्ट्स ने कहीं ना कहीं मेरी स्किन पे वर्क करना अब बंद कर दिया है, बट ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा वर्क कर रहा है। इसने मेरी अनइवन स्किन को थोड़ा सा इवन आउट भी किया है, उसके साथ साथ मेरी स्किन पे छोटे छोटे पैचेस थे इस तरफ, इसने उन्हें भी ठीक किया है। और मेरे अकॉर्डिंग ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, आप इसे जरूर ट्राई करके देख सकते हैं। I hope guys आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके लिए हेल्पफुल भी रहा होगा। सो जाने से पहले गाइज आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है, और उसके साथ साथ जो बेल आइकन है उसे जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आप मेरे आने वाली सभी वीडियो के साथ नोटिफाइड रह सके। और गाइज इस प्रोडक्ट के जितने भी बाइंग लिंक्स हैं मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिए हैं, आप जाने से पहले डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कर सकते हैं। Thank you so much guys, God bless you all, bye bye.